हेलो साथियों, नमस्कार, स्वागत है आपका। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सभी अच्छे होंगे और आपकी तैयारी अच्छे चल रही होगी। तो दोस्तों, भर्ती बोर्ड के द्वारा उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती परीक्षा के लीक मामले को लेकर एक नोटिस जारी किया गया है। ये नोटिस आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है और ये आपकी परीक्षा को कैंसिल कराने में मदद कर सकता है। तो आइए इसके बारे में हम जान लेते हैं। वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दीजिए। जिस भी बच्चे के पास कोई भी साक्ष्य, कोई भी प्रमाण होगा तो आपकी परीक्षा कैंसिल होने की पूरी उम्मीद है। तो अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें। आइए जानते हैं नोटिस में लिखा क्या है और इसकी पूरी कहानी क्या है। तो आइए यहाँ पे आपको हम समझाते हैं। ये नोटिस है 22 फरवरी का नोटिस है, आप देख पा रहे होंगे। उत्तर प्रदेश सरकार, उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती और प्रोन्नति बोर्ड। यहाँ पे पूरा पढ़ते हैं तो उत्तर प्रदेश में आरक्षी नागरिक पुलिस के पदों पर सीधी भर्ती 2023 के लिए ये महत्वपूर्ण सूचना है। सूचना में क्या है? उत्तर प्रदेश पुलिस में आरक्षी नागरिक पुलिस के पदों पर सीधी भर्ती 2023 की दिनांक 17 दो 2024 और 18 दो 2024 को आयोजित लिखित परीक्षा के संबंध में विभिन्न सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म और प्रिंट मीडिया में कुछ प्रश्न पत्रों के संबंध में सूचनाएं वायरल होने की खबरें प्रकाशित हो रही हैं। इस क्रम में अभ्यर्थियों द्वारा विभिन्न जनपदों में प्रत्यावेदन प्रस्तुत किए जा रहे हैं। पॉइंट नंबर टू यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए यहाँ पे पढ़ते हैं, सर्वसाधारण और अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि इस विषय में यदि कोई प्रत्यावेदन प्रस्तुत करना है तो सुसंगत प्रमाणों और साक्ष्यों के साथ अपना प्रत्यावेदन, जिसमें नाम, पता, मोबाइल नंबर, आधार नंबर ये सब अंकित हो, इसे आप mail ID board at the rate U P P B P B dot government dot in पर दिनांक तेईस दो दो हजार चौबीस समय शाम को छह बजे तक प्रत्येक दशा में प्रेषित करना सुनिश्चित करें, ताकि प्रेषित प्रत्यावेदन और प्रमाणों, साक्ष्यों का अवलोकन परीक्षण करने के उपरांत निर्णय लेते हुए अभ्यर्थियों के हित में कार्यवाही की जा सके। तो भाई बड़ा इंपॉर्टेंट नोटिस है आपके लिए और ये वीडियो सभी के पास शेयर कर दीजिए। हर एक बच्चे के पास ये वीडियो होना चाहिए जिससे उसको मालूम चल पाए कि अगर उसके पास कोई भी ऐसा साक्ष्य है, प्रमाण है जिससे पेपर को कैंसिल कराने में मदद मिल सकती है तो काफी लाभदायक होगा। तो वीडियो को अधिक से अधिक आप लोग शेयर करें और इसका लाभ उठाएं। जिसके पास जो भी है वो तेईस तारीख शाम छह बजे तक मेल कर सकता है। आपके सभी प्रमाणों को देखते हुए भर्ती बोर्ड आगे की कार्यवाही करेगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए फिलहाल इतना ही। धन्यवाद।